नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका paisanomics चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम Angel One ये जो एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन में स्टॉक की बास्केट कैसे बनानी है इसके बारे में देखने वाले हैं। अब स्टॉक बास्केट का काम क्या होता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक जो है वो एक साथ सिलेक्ट करते हो और उसे एक साथ ही ऑर्डर प्लेस करते हो। अब ये बास्केट आप हर महीने थोड़े-थोड़े स्टॉक अगर ख़रीदना चाहते हो तो वो ख़रीद सकते हो। जैसे अमेज़ॉन में आप कार्ट का इस्तेमाल करते हो, उसी तरीके से आपको इस बास्केट का इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले लॉगिन के बाद आपके सामने डिस्कवर का पेज आ जाएगा। थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जाना है और स्टॉक SIP के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टॉक SIP के ऊपर क्लिक करोगे, आपको यहाँ पे क्रिएट बास्केट और ऑर्डर बुक दो टैब दिखाई देंगे। आपको क्रिएट बास्केट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आएगा कि SIP order will be place between eleven A M to one P M on the SIP day. मतलब आज अगर आप SIP करना चाहते हो तो 11 से 1 बजे तक आप यहाँ पे, अ, जो ऑर्डर है प्लेस कर सकते हो। इसको आपको ओके कर देना है। जैसे ही आप इसे ओके करोगे तो एक और स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपका बास्केट का नाम जो है वो आप यहाँ पे जो देना चाहे वो दे सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे करूँगा कि मुझे बैंक के रिलेटेड स्टॉक खरीदने और बैंक का एक बास्केट तैयार करना है, तो मैं यहाँ पे बैंक लिख दूंगा कि मेरा ये बैंक का बास्केट है, इसमें सारे बैंक के स्टॉक होंगे जिसमें मैं SIP करूँगा, हर महीने थोड़े-थोड़े स्टॉक जो है वो खरीदी करूँगा। अब उसके नीचे आप फ्रीक्वेंसी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। मंथली फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है, वीकली फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है और डेली फ्रीक्वेंसी भी अवेलेबल है। जिस हिसाब से आप स्टॉक बाय करना चाहते हो उस हिसाब से आपको फ्रीक्वेंसी सेट करनी है। आप अगर वीकली कोई स्टॉक खरीदना चाहते हो या फिर बास्केट में जो स्टॉक है वो वीकली खरीदना चाहते हो तो आप वीकली सेलेक्ट करते हो, मंथली खरीदना चाहते हो तो मंथली आप सिलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे मंथली ही रख रहा हूँ। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, फ्रीक्वेंसी सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे पीरियड जो है वो सिलेक्ट करना होता है। कब तक आप ये SIP या फिर ये जो बास्केट है वो कब तक रखना चाहते हो और उसमें से स्टॉक जो है वो कितने दिनों तक आप बाय करना चाहते हैं। मतलब मंथली अगर करते हो तो एक साल के लिए, दो साल के लिए, वो पीरियड आपको यहाँ पे मंथ में सिलेक्ट करना होता है। उसके बाद आपको यहाँ पे, अ, नीचे आना होता है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्ट डेट वो डिसाइड करनी है कि कब से आपकी बास्केट ये जो है वो एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगी। तो आप मंथ सिलेक्ट कर सकते हो, डेट सिलेक्ट कर सकते हो, या कि मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ कि 10 तारीख से, तो ऑटोमेटिकली एक साल का पीरियड यहाँ पे हमने सिलेक्ट किया है, तो 10 फरवरी 2024 तक हमारी ये जो बास्केट है वो यहाँ पे क्रिएटेड रहेगी और उसमें जो स्टॉक है वो यहाँ पे बाय होते रहेंगे मंथली। अब क्रिएट बास्केट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट बास्केट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऐड स्टॉक का आपको ऑप्शन मिल जाता है। अब जो भी स्टॉक आप यहाँ पे बास्केट में ऐड करना चाहते हो वो आप ऐड कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे SBI करना चाहूँगा, SBI एन लिखूंगा तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मुझे बाय करना है क्योंकि बैंक की बास्केट है। अब यहाँ पे अलोकेशन जो है वो हंड्रेड परसेंट दिखा रहा है और जो स्टॉक की प्राइस है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी, करंट स्टॉक की प्राइस यहाँ पे है। जैसे जैसे आप स्टॉक ऐड करोगे वैसे अलोकेशन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज में चला जाएगा। अभी मैं यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक अगर ऐड करता हूँ तो आईसीआईसीआई बैंक दो स्टॉक हमने ऐड किए तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट अलोकेशन जो है वो हो गया है यहाँ पे। एक और बैंक हम ऐड करेंगे, वो हम करेंगे Punjab national. Punjab national bank अगर मैंने ऐड कर दिया तो अलोकेशन जो है वो thirty three point thirty three percent तक डिवाइड हो गया। तो डिफरेंट प्राइस और अलोकेशन आपको डायरेक्टली यहाँ पे मिल जाते हैं। अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टॉक में अलोकेशन बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट अलोकेशन मेरा होना चाहिए स्टेट बैंक में और आईसीआईसीआई और पंजाब नेशनल में पच्चीस पच्चीस परसेंट वो बाय डिफ़ॉल्ट बाद में आ जाएगा। अब आपके अकाउंट में पैसे होने चाहिए अगर आप प्लेस करते हो ऑर्डर। फिलहाल मैंने यहाँ पे कोई पैसे ऐड नहीं किए, मैं सिर्फ आपको ट्यूटोरियल दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से करना होता है। ये आपकी बास्केट तैयार हो गई और आपको यहाँ पे प्लेस ऑर्डर करना होता है, एक्सेप्ट करना है और प्लेस ऑर्डर के ऊपर क्लिक करना है। आपकी जो बास्केट है वो क्रिएट भी हो जाएगी और स्टॉक में एसआईपी जो है वो शुरू भी हो जाएगी। तो दोनों तरीके से आप यहाँ पे चीज़ें कर सकते हो, आसानी से आप बास्केट जो है वो बना सकते हो और स्टॉक की एसआईपी जो है वो आपकी यहाँ पे शुरू भी हो जाएगी। इस तरीके से दोस्तों एंजल वन इस एप्लीकेशन में आप बास्केट क्रिएट करके स्टॉक में एसआईपी शुरू कर सकते हो। तो काफ़ी आसान तरीका है और आसानी से आप मंथली कुछ स्टॉक बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। कमेंट्स में जो भी डाउट्स है वो आप पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।